टेस्ट cricket के 147 ईयर के इतिहास में जो आज तक नहीं हुआ वो अब हमें India versus England test series के मुकाबले में देखने को मिला है। इंग्लैंड के तेज गेंदबाज James Anderson ने इतिहास रच दिया है, ऐसा कारनामा कर दिया है जो आज तक इस टेस्ट cricket के इतिहास में कोई दूसरा तेज गेंदबाज नहीं कर पाया है।
बिल्कुल मान्या, बात करें James Anderson की तो दिग्गज गेंदबाज तो थे ही, बहुत सारे उन्होंने रिकॉर्ड्स अपने नाम करे थे इंग्लैंड के लिए टेस्ट में, लेकिन अब जो कीर्तिमान उन्होंने रचा है मुझे लगता है किसी भी पेसर के लिए वहां तक पहुंचना बहुत ही मुश्किल होगा और कईयों के लिए तो हम कह सकते हैं नामुमकिन सा होगा, क्योंकि अब जो है James Anderson ने ऐसा इतिहास रच दिया है कि उन्होंने टेस्ट cricket में पूरे कर लिए अपने 700 टेस्ट विकेट्स।
हम्म। बिल्कुल, अगर आपको बताएं तो इस सीरीज में आने से पहले James Anderson को अपनी 700 विकेट्स टेस्ट में पूरे करने के लिए 10 विकेट की ज़रूरत थी।
हम्म
जब ये सीरीज शुरू हुई तब पहले मुकाबले में मौका नहीं दिया गया था, लेकिन उसके बाद चारों मुकाबले खेले, अभी पांचवें मुकाबला भी खेल रहे हैं और पांचवें मुकाबले की पहली इनिंग में दो विकेट इन्होंने चटकाई, जिसमें दूसरी विकेट kuldeep yadav की थी और kuldeep yadav बने हैं James Anderson के 700वें टेस्ट में शिकार और 700 कंप्लीट्स पूरी कर ली है James Anderson ने। ये बहुत ही ज़्यादा कमाल की बात है।
हम्म
इससे 22 साल का उनका टेस्ट करियर है और उस 22 साल के टेस्ट करियर में अगर हम उनके रिकॉर्ड्स भी देखें तो 187 मैचेस खेल चुके हैं, जिसकी 348 इनिंग्स में पूरी कर ली है। अब 700 विकेट्स एग्जैक्ट इनकी हो चुकी है, जहाँ पे एवरेज मात्र 26.52 का है। 32 बार 5 विकेट हॉल अपने करियर में लिया है तो लिया है 3 बार 10 विकेट हॉल। बेस्ट फिगर इनके करियर का है 7 विकेट लेना 42 रन देकर। ये James Anderson के कमाल के इंप्रेसिव आंकड़े हैं। काफ़ी ही सीनियर इन्हें कहा जाता है, इतनी ज़्यादा इनकी एज हो चुकी है, लेकिन अभी भी इंग्लैंड इन पर भरोसा जता रही है और एंडरसन प्रूव कर रहे हैं कि क्यों उनकी टीम बार बार उन पर ट्रस्ट करती आ रही है।
बिल्कुल। और बात करें इससे पहले ऐसे कारनामे करने वाले सिर्फ दो ही गेंदबाज हुए हैं जो 700 के इस आंकड़े को क्रॉस कर पाए हैं, लेकिन बड़ी बात यह है कि वो दोनों ही जो है दिग्गज स्पिनर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
स्पिनर्स और फास्ट बॉलिंग के आंकड़ों में बहुत फर्क रहता है, तो एक बार वो भी नजर डालते हैं कि इनसे पहले ये कारनामा किन खिलाड़ियों ने किया था।
हम्म।
800 विकेट अपने नाम किए थे मुथैया मुरलीधरन, दो जो है लेजेंड बॉलर थे। शेन वॉर्न 708 विकेट उनके नाम भी थे, वो भी ऑस्ट्रेलिया के लेजेंड खिलाड़ी थे। और अब नजर डालेंगे तो तीसरे नंबर पे James Anderson है, जो कि फास्ट बॉलर, इकलौते फास्ट बॉलर है जिसने 700 विकेट का यह आंकड़ा छुआ है और अभी भी खेल रहे हैं। उनके बाद बारी आती है 619 अनिल कुंबले, जो कि इंडिया के लेजेंड स्पिनर रहे हैं। उसके बाद 604 विकेट स्टुअर्ट ब्रॉड के नाम है, जो एंडरसन के साथ ही इंग्लैंड में इंग्लैंड के लिए खेलते हैं। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही बड़ा जो है कीर्तिमान रचा है एंडरसन ने।
हम्म।
और बात करें एंडरसन की करियर की तो 2003 में उनका जो है डेब्यू हुआ था जिम्बाब्वे के खिलाफ, अपने ही घरेलू मैदान मैदान लॉर्ड्स में उन्होंने कहीं ना कहीं डेब्यू किया था और तब से जो है मुझे लगता है टेस्ट cricket में इस खिलाड़ी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा।
हम्म। हम्म।
इनको ऐसे ही नहीं बॉलिंग मशीन कहा जाता, आप कह सकते हैं कि इनको एक बार गेंद दे दीजिए, थमा दीजिए हाथ में और पूरे दिन पर एक आप स्पॉट छोड़ दीजिए पिच पे और ये उसी लेंथ और उसी लाइन पर जो है पूरे दिन भर गेंदबाजी कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो है डिसिप्लिन, ये कंसिस्टेंसी है जो उसके चलते ये 700 विकेट का आंकड़ा आज इन्होंने छुआ है।
बिल्कुल, इनके साथ खेलने वाले खिलाड़ी, इनके बाद डेब्यू करने वाले खिलाड़ी भी आज कहीं ना कहीं रिटायरमेंट ले चुके हैं या लेने की कगार पे है। नए खिलाड़ियों का डेब्यू हो रहा है इनके साथ, लेकिन James Anderson अभी भी यहाँ पे यंग्स की यंगस्टर की तरह मुकाबला खेल रहे हैं, यंगस्टर्स को कम्पीट कर रहे हैं, कोई इनके साथ नहीं है जो इनको टक्कर दे सके।
बिल्कुल।
चुनौतियाँ दे रहे हैं अपने यंगस्टर्स को भी, उनके लिए चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, यहाँ पे चैलेंजेस खड़ी कर रहे हैं और बहुत ही कमाल का प्रदर्शन दिखा रहे हैं और अभी भी नहीं लग रहा कि शायद जल्दी रिटायरमेंट ले सकते हैं।
हम्म।
इस तरह की उनकी फिटनेस, इस तरह की उनकी फॉर्म चल रही है। James Anderson बहुत ही सिर्फ इंग्लैंड के ही नहीं बल्कि ओवरऑल में भी वन ऑफ द बेस्ट गेंदबाजों में इनकी गिनती होती है और पेसर में हम नंबर वन इनको कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा।
बिल्कुल।
ओवरऑल तीसरे खिलाड़ी 700 का आंकड़ा छूने वाले और पहले टेस्ट cricket के इतिहास में पहले गेंदबाज 700 का यहाँ पे आंकड़ा छूने वाले, ऐसा बहुत ही हमें रेयर देखने को मिलता है और ये पहले खिलाड़ी हमें देखने को मिले यहाँ पे James Anderson.
फास्ट बॉलर।
तो जितनी तारीफ उनकी करी जाए इस समय उतनी ज्यादा कम है।
और इनके करियर की अगर हम बात करें तो एक सौ सतासी टेस्ट मैच जो है ये अभी तक खेल चुके हैं, एक सौ सतासी अपना टेस्ट मैच खेल रहे हैं और ये दूसरे नंबर का हाईएस्ट सबसे ज़्यादा टेस्ट मैच खेलने का रिकॉर्ड भी इन्हीं के नाम है।
हम्म। हम्म।
और इनसे पहले जो है जगह बनाई है वो तो हम सभी जानते हैं, गॉड ऑफ cricket हमारे लेजेंड सचिन तेंदुलकर, जो जिन्होंने 200 टेस्ट मुकाबले खेले थे, लेकिन ये भी कहीं उनसे पीछे नहीं है। एक सौ सत्तासी टेस्ट मैच जब एक फास्ट बॉलर खेल जाता है, कहते हैं कि बैट्समैन के कंपैरिजन में एक फास्ट बॉलर का जो करियर होता है वो छोटा आता है, क्योंकि उतनी लाइफ नहीं होती है फास्ट बॉलर की, क्योंकि इंजरी के ज़्यादा चांसेस होते हैं, रनअप तो बहुत मतलब उतना ज़्यादा लंबा करियर नहीं होता है।
हम्म। हम्म। छोटा होता है।
लेकिन कहीं ना कहीं जितने भी एक चीज़ होती है साइंटिफिक, जो भी चीज़ें आपकी जो सेट होती है कहीं ना कहीं वो माइंडसेट स्टीरियोटाइप्स होते हैं, वो जो है अकेले इस खिलाड़ी ने तोड़ के दिखाए हैं।
हम्म। बिल्कुल तोड़ के ज़रूर दिखाएं, लेकिन फिलहाल आपको James Anderson का ये कमाल का जो उन्होंने इतिहास रचा है इसके बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए और साथ ही toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।